Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Class 11 की इंग्लिश का chapter The Ailing Planet. Okay, तो this chapter is written by Nani Palkhivala and ये जो चैप्टर है this is not basically a story, ये एक आर्टिकल है जो नानी पालकीवाला ने लिखा था 24 नवंबर 1994 के अंदर, और ये जो आर्टिकल है ये प्रिंट हुआ था द इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर के अंदर। तो आप देख सकते हो इस जो पूरा आर्टिकल है और ये चैप्टर है, इसमें हम पढ़ेंगे हमारे अर्थ के बारे में। चैप्टर का नाम क्या है देखो आप, The Ailing Planet. So basically हम डिटेल एक्सप्लेनेशन आज मैं आपको देने वाली हूँ, और अगर आपको बाकी के सारे चैप्टर्स पढ़ने Class 11 के एंड Class 11 के बाकी सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है।
तो इस चैप्टर का
You can notes चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समरी चाहिए इस चैप्टर की, one marker question, competency based question, तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है नोट्स का, वहां से जाके आप नोट्स को एक्सेस कर सकते हो।
अगर आपको go and check out
मैंने अपने इंस्टाग्राम आईडी पे सारे नोट्स अपलोड करे हैं।
आईडी पे
तो बेसिकली अब हम करते हैं चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन स्टार्ट। तो देखो इस चैप्टर में हमने पढ़ना है The Ailing Planet, और कौन सा एलिंग प्लैनेट है ये, हमारा एलिंग प्लैनेट, हमारे अर्थ के बारे में बात करने वाले हैं हम इस चैप्टर में, और ग्रीन मूवमेंट के रोल में, यानी कि जो ग्रीन मूवमेंट स्टार्ट हुआ उसने क्या-क्या चेंजेस लेकर आया था वो पीपल्स परसेप्शन के अंदर, एंड बेसिकली फुल आर्टिकल हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो नानी पालकीवाला बताते हैं दैट जो ग्रीन मूवमेंट था कब शुरू हो गया था, ग्रीन मूवमेंट नियरली 25 इयर्स अगो ही शुरू हो गया था। समझ लो 1994 में इन्होंने ये आर्टिकल लिखा था, तो उससे 25 साल पहले ही ग्रीन मूवमेंट की शुरुआत हो गई थी, जिसमें लोगों ने एक आइडिया जो था इमर्ज हुआ that we are exploiting our earth और हमें इसे बचाना पड़ेगा। The world's first nation wide green party also formed in New Zealand in 1972. तो this is a basically one marker या फिर एमसीक्यू और कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में आपको ये आ सकता है। मैं जो भी चैप्टर आपको पढ़ाऊंगी, चाहे ये इंग्लिश का या किसी और सब्जेक्ट का, वन मार्कर्स मैं साथ ही के साथ मार्क करवाती रहती हूँ, सो that आपके MCQ within the chapter prepare हो जाए। तो 1972 के अंदर फर्स्ट ग्रीन पार्टी भी बनी थी। बेसिकली ये टाइम मूवमेंट के बाद से बहुत ही बड़ा एक चेंज आया ह्यूमन परसेप्शन के अंदर।
जो था
क्या परसेप्शन चेंज हुआ? पहले हम लोग मैकेनिस्ट व्यू के ऊपर चले थे। मैकेनिस्ट हुआ इकोलॉजिकल होलिस्टिक व्यू, आपकी बुक में ब्लैक मार्कर से हाईलाइट हो रखा है। तो मैकेनिस्ट व्यू पहले क्या था, हम क्या समझते कि तो अर्थ जो है ना ये एक ऐसी चीज़ है जो सिर्फ और सिर्फ हमें रॉ मटेरियल और हमारे को हमारी नीड्स पूरी करने के लिए बनाया गया है। हमें वाटर चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए, हमें कोल चाहिए, पेट्रोलियम चाहिए, एनीथिंग वी नीड। अर्थ बस एक ऐसा सिस्टम है जहाँ से हम सब कुछ ऑक्यूपाई कर सकते हैं, सब कुछ हम ले रहे हैं। बट इस सोच के अंदर चेंज आया through the holistic and ecological view. ये समझ में आया दैट ये एक इकोलॉजिकल सिस्टम है, यहाँ पे सिर्फ हम अकेले नहीं रह रहे हैं human beings, there are many other living beings also, चाहे वो एनिमल्स हो चाहे वो प्लांट्स हो। साथ ही के साथ ये जो हमारा अर्थ है, जो एक ही हमारा इतना बड़ा प्लैनेट अर्थ है, this is basically a living organism, यानी कि ये जो अर्थ है हमारा ये भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म ही है और इसकी अपनी एक बेसिक नीड्स है और हमें इसको रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। ये नहीं है कि हम अर्थ को एक्सप्लॉइट करते रहेंगे, करते रहेंगे और करते रहेंगे। तो ये जो परसेप्शन में चेंज आया from mechanistic to a holistic view, ये आया थ्रू द ग्रीन रेवोल्यूशन। और यहाँ आप देख सकते हो since then the movement has not looked back. तो आज तक आप देख सकते हो ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर और डिफरेंट डिफरेंट जो इकोनॉमिकल, जो इकोलॉजिकल फिनोमिनन्स होते हैं उसको लेकर हमारा जो ग्रीन मूवमेंट है, जो डिफरेंट डिफरेंट मूवमेंट्स वो लॉन्च होते रहते हैं। तो वहाँ से हाँ लोगों की सोच चेंज हुई, क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन के टाइम पे अर्थ को बहुत एक्सप्लॉइट करा गया। अब लोगों ने ये समझा दैट अर्थ जो है खुद में एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, अर्थ के भी अपने अपने मेटाबॉलिज्म्स है, तो हमें अर्थ जो है उसको एक्सप्लॉइट नहीं करना है। ये जो एक जो थिंकिंग थी ना, अभी आप लोगों को ये बहुत नॉर्मल लग रही है दैट येस वी नो हमें अर्थ को एक्सप्लॉइट नहीं करना है, बट उस ज़माने में ये थिंकिंग बहुत रेवोल्यूशनरी थी, उतनी ही रेवोल्यूशनरी थी जिस जब लोगों को पता चला था ना, जब कॉपरनिकस ने बताया था दैट जो ये प्लैनेट्स है अर्थ और बाकी जितने प्लैनेट्स हैं ये सन के अराउंड घूमते हैं, सन हमारे अराउंड नहीं घूमता, इतना ही रेवोल्यूशनरी ये कॉन्सेप्ट था। ये लोगों को मनवाना दैट अर्थ हमारा कोई वो नहीं है, मार्केट की जाओ और इसको एक्सप्लॉइट करो बस सब कुछ खरीदते रहो, नहीं, अर्थ एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह ही है, हमें कंपैटिबल होके रहना पड़ेगा अर्थ के साथ में, हमें अर्थ को एक्सप्लॉइट करना बंद करना पड़ेगा। तो this is the first paragraph जिसमें हमने ग्रीन मूवमेंट का रोल पढ़ा। क्या हुआ इसके अंदर देखो, बहुत ज़्यादा अवेयरनेस बढ़ी that earth itself is a living organism, that earth भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म ही है, अर्थ की अपनी मेटाबॉलिक नीड्स है और प्रोसेसेस है जिनको हमें रिस्पेक्ट करना पड़ेगा और हमें अर्थ का एक्सप्लॉयटेशन बंद करना पड़ेगा।
First time
देन धीरे धीरे एक नई थिंकिंग निकल के आई that we are custodians of the future legacy. इसका मतलब क्या हुआ, यानी कि अर्थ की जितनी रिसोर्सेज हैं एट प्रेजेंट वो सिर्फ हमारे यूज़ के लिए नहीं है, वो हमारी फ्यूचर जनरेशन के यूज़ के लिए भी है। जैसे जितना भी पेट्रोल अर्थ पे है अगर हम सारा उसको ख़त्म कर देंगे तो हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए क्या बचेगा, नहीं बच पाएगा अगर सारा हम ख़त्म कर देंगे, यूज़ कर लेंगे। तो ये एक थिंकिंग बनी दैट अर्थ की जितनी रिसोर्सेज है ना, हम उसके क्या है, कस्टोडियन है, हम उसके गार्डियन हैं, हम उसके वॉचमैन हैं, हमें उतना ही यूज़ करना है जितनी हमारी नीड हो और बाकी के बचा हुआ अपने फ्यूचर जनरेशन के लिए रखना है। तो ये जो एक थिंकिंग नई डेवलप हुई उसको क्या बोला गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो अब हम ये पढ़ेंगे दैट ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का आइडिया कैसे इमर्ज हुआ। About sustainable development in detail. तो जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसका आइडिया कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ था, वन मार्कर क्वेश्चन है, you have to remember the World Commission on Environment and Development. ये एक कमीशन हुई थी on environment and development, World Commission. यहाँ पे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का आइडिया है वो पॉपुलराइज हुआ था and in which year, in 1987। One marker question, MCQ question that you have to remember. तो यहाँ पे इन्होंने क्या डिफाइन करा सस्टेनेबल डेवलपमेंट को, जैसे मैंने आपको बता दिया दैट हमें अपनी नीड्स का तो ध्यान रखना है, but at the same time we have to remember that हमारी जो फ्यूचर जनरेशन है हमें उसके लिए भी रिसोर्सेज छोड़नी है, ठीक है। तो इसको कैसे डिफाइन करा गया, it is the idea development is that development that meets the need of the present without endangering the ability of future generation to meet their needs.
sustainable development
यानी कि हमारी प्रेजेंट जनरेशन की नीड्स को तो फुलफिल हम कर पा रहे हैं without endangering the future generation needs. यानी कि हम अपनी नीड्स तो ऑक्यूपाई कर पा रहे हैं, अपनी नीड्स तो फुलफिल कर ली, बट ऐसा ना हो कि हमने फ्यूचर जनरेशन का जो रिसोर्सेज है उनको यूटिलाइज कर लिया, उसे एक्सप्लॉइट कर दिया और उनके लिए आगे चल के कुछ बचे ही ना, उनके नीड्स एंडेंजर में हो जाए कि कल को जब उन्हें पेट्रोलियम की जरूरत पड़े तो उनके पास कुछ बचा ही ना हो।
इस आइडिया को बोला गया, क्या बोला गया इसे? सस्टेनेबल डेवलपमेंट। कब लॉन्च हुआ था ये? 1987 में। This you have to remember. अब नानी पालकीवाला ने अपने जो सस-, जो ये इन्होंने आर्टिकल लिखा, अब तक हमने इसमें ग्रीन मूवमेंट के रोल के बारे में पढ़ लिया और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में पढ़ लिया। और यहाँ पे नानी पालकीवाला हमें एक और एग्जाम्पल देते हैं ये दिखाने के लिए that human beings इतना ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं अर्थ का that there is a zoo in Zambia. कहाँ पे? लुसाका जाम्बिया में एक जू है जहाँ पे के बाहर बड़ा बड़ा साइन लगा हुआ है वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल।
के है उसके अंदर
तो आप भी सोच रहे हो कि कौन सा एनिमल है वर्ल्ड्स का मोस्ट डेंजरस एनिमल। अगर कोई उस केज के अंदर जाता है तो वहाँ पे एक मिरर रखा हुआ है और अगर आप मिरर के अंदर रिफ्लेक्शन देखोगे तो आपको कौन दिखता है? आप खुद दिखते हो। आप कौन हो? ह्यूमन बींग हो। तो यानी कि ये दिखाया जा रहा है दैट जो ह्यूमन बींग है वो है वर्ल्ड के most dangerous animal, and it is true because हमने एनिमल्स को ही नहीं छोड़ा, ना हमने अर्थ को छोड़ा, ना ही हम प्लांट्स को छोड़ते हैं, and even we are indulge in so many other things. We do poaching of animals, tiger low, elephant लो, हर एक एनिमल की हम पोचिंग करें, even human trafficking is also there. तो सबसे डेंजरस एनिमल कौन हुआ अर्थ के ऊपर? Human beings themselves. And Nani Palkhivala एक और एग्जाम्पल साइड करते हैं ये बताने के लिए जिस तरीके से हम अर्थ को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं ना, हम लोग ये नहीं समझ रहे हैं, तो हम लोगों ने तो ये समझ रखा है दैट अर्थ एक बस हमारा ही है, अर्थ के बस एक सोल प्रोपराइटर हम हैं, हम नहीं है सिर्फ। अर्थ को हम शेयर करते हैं विद ऑलमोस्ट 1.4 मिलियन लिविंग स्पीशीज़ जिनके नाम है, जिनको हम जानते हैं। एंड उसके अलावा भी जैसे जिनको साइंटिस्ट ने ना एक लिस्ट बना रखी है जिसमें 1.4 मिलियन तो नोन स्पीशीज़ हैं, चाहे वो लैंड पे हो, चाहे वो सी में हो, चाहे वो एयर में हो, ठीक है। बट उसके अलावा भी there are many species that are still in the darkness, यानी कि अभी भी ऐसी ऐसी कई स्पीशीज़ है 1.4 मिलियन के अलावा भी जो अभी तक अननोन है, जिनका नाम ही साइंटिस्ट को नहीं पता है, जिनको अभी डेवलप या डिस्कवर ही नहीं करा गया है। तो हम शेयर कर रहे हैं अर्थ को इतने सारे स्पीशीज़ के साथ में, और एक्स-, एक्सप्लॉइट कौन कर रहा है अर्थ को? बस हम। हमें क्या लग रहा है अर्थ तो बस हमारी है। तो इस चीज़ के ऊपर जो है एग्जाम्पल साइट कर रहे हैं नानी पालकीवाला ने लोगों के मन में वो एक, अ, फीलिंग लाने के लिए that we have to stop the exploitation. अब there were many in India and all over the world जो ये ध्यान रखती थी that exploitation अर्थ का कम हो।
commissions
उनमें से एक कमीशन थी जिसका नाम क्या था? Brandit commission. One marker you have to remember, Brandit commission पहली इंटरनेशनल कमीशन थी जिसने क्वेश्चन करा था इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट को, यानी कि जिन्होंने क्वेश्चन करा था ये जो पूरा का पूरा वर्ल्ड में हो रहा है एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द एनवायरनमेंट, इस चीज़ को। अब इस कमीशन के एक हेड थे, एक ऑफिसर थे जिनका नाम क्या था? एम के झा, नाम से आपको पता चल रहा होगा ये इंडियन थे। इन्होंने क्वेश्चन रोड रेस करा था, यू कैन सी हियर, एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन इन्होंने रेस करा ब्रांडेड कमीशन की एक रिपोर्ट के अंदर। क्या क्वेश्चन इन्होंने रेस करा? Whether we were to leave our successor a dried earth with increase desert, poor landscape and ailing environment. तो ये अपने उस रिपोर्ट में क्वेश्चन करते हैं कि क्या आप लोग अपने सक्सेसर्स को, हमारे जो फ्यूचर जो हमारे बच्चे, बच्चों के बच्चे, उनको एक ऐसा अर्थ दोगे जिसमें डेजर्ट ड्राई हो चुके हैं, लैंडस्केप ड्राई हो चुके हैं, पानी हमारा ख़त्म होने वाला है, फ्रेश वाटर ख़त्म होने वाला है, ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं। तो are you leaving a ailing planet to your future generation, यानी कि आप अपने बच्चों के बच्चों को एलिंग, एलिंग मतलब क्या, बीमार, बीमार प्लैनेट छोड़ना चाहते हो? ये क्वेश्चन उन्होंने करा because the speed on which we are doing the exploitation, हमारा अर्थ की अगर हम, अगर हम अर्थ को एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह देखें तो अर्थ एक बीमार ही है इस समय पे। तो ये क्वेश्चन रेज करा गया था by mister M K Jha in the branded commission. Nani Palkhivala अपने आर्टिकल के अंदर कुछ और एग्जाम्पल साइट करते हैं ये दिखाने के लिए that how much we are deteriorating our earth. तो बेसिकली ये बताते हैं मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन की एक बुक है जिसका नाम है the global economic prospect. Now this is also one mark question. इसमें बताया गया है दैट अर्थ के फोर मेन बायोलॉजिकल सिस्टम है हमारे, जो हमने ज्योग्राफी में पढ़ रखा है, जैसे कि fisheries, forest, grasslands and croplands. And ये बेसिक इकोनॉमिक सिस्टम नहीं, इकोसिस्टम हमारा बनाते हैं, ठीक है, ये हमारा बेसिक इकोसिस्टम जो है वो बनाते हैं। They supply us food, fisheries, croplands, grasslands, ये हमें फूड भी सप्लाई करती है और सिर्फ फूड सप्लाई नहीं करती है, they also supply us the raw material for the industries. सारे के सारे रॉ मटेरियल्स भी हमें इन चारों जो फॉर्म्स है इन्हीं में से मिलती है। And they are reaching a unsustainable level, यानी कि हम इनको इतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट और यूज़ कर रहे हैं दैट they are, uh, depleting, या आपको ये तो एक समय पे ख़त्म ही हो जाएंगे, हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए नहीं बचेगा। एक एग्जाम्पल इन्होंने दिया about the protein conscious people. आजकल लोगों को अपनी डाइट में इतना प्रोटीन चाहिए होता है that fisheries जो है उनको ओवर कंज्यूम करा जा रहा है। एक दिन में इतनी फिशेस को आप कह सकते हो निकाल लिया जाता है सी के अंदर से, प्रोटीन लोगों को इतना खाना है, इस चक्कर में जो फिशरीज है वो भी डिप्लीट हो रही हैं। There are many example. For example next example उन्होंने दिया है फॉरेस्ट का, जो जंगल है वहाँ पे जो विलेजेस हैं, ट्राइब्स हैं जो वहाँ पे पास में रहते हैं, वो क्या करते हैं, पेड़ की लकड़ियाँ काट देते हैं फॉर the firewood, यानी कि घर में जो गैस है, चूल्हा है, उसे जलाने के लिए फायरवुड को, अ, यूज़ करने के लिए पेड़ की लकड़ियाँ काट रहे हैं। एंड उससे धीरे धीरे क्या हो रहा है, फॉरेस्ट जो है वो क्लियर होते जा रहे हैं, फॉरेस्ट में पेड़ गिरते जा रहे हैं। सेकेंडली जो फायरवुड है इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया है, यानी कि जो लकड़ी जो ये आग जलाने के लिए, जो हमारा गैस स्टोव जलाने के लिए फायरवुड यूज़ होती है, वो इतनी ज़्यादा महंगी हो गई है that there is a quotation that what goes what goes under the pot is expensive that what goes inside the pot, यानी कि आग जलाने में फायरवुड पे ही इतना खर्चा हो जाता है जितना खाने पे नहीं हो रहा है।
Under the.
तो दिस इज़ द कंडीशन जो उस समय पे थी, जिसको एग्जाम्पल्स के थ्रू बताया गया that fisheries को भी हम डिप्लीट कर रहे हैं, फॉरेस्ट भी हमने ख़त्म कर दिया है, इतने फॉरेस्ट का डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन के साथ में एफॉरेस्टेशन बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। सो इससे क्या हो रहा है, हमारा जो अर्थ है it is becoming a ailing planet. हमारा अर्थ क्या बन रहा है, ailing planet. In poor countries local forest are destroyed to obtain fuel for cooking. जैसे कि मैंने आपको बता दिया है, डिफरेंट डिफरेंट जो पुअर पुअर कंट्रीज है वहाँ पे फ्यूल के लिए, आग जलाने के लिए फॉरेस्ट को क्लियर करा जा रहा है। जो हमारे ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है ना, they are wearing away at the rate of forty और फिफ्टी मिलियन एकर्स अ ईयर। तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहे हैं हमारे को, सब कुछ प्रोवाइड कर रहे हैं, they are wearing away at forty to fifty million acres. और ये आर्टिकल तो 1994 का है, अगर आप अभी समझो तो कितना ज़्यादा ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को नुकसान हो गया होगा।
नेक्स्ट इन्होंने बताया the growing use of dung for burning deprive the soil as an important natural fertiliser. अब डंग जो गाय का गोबर होता है या डिफरेंट डिफरेंट जो एनिमल्स होते हैं उनका जो डंग होता है ना, वेस्ट प्रोडक्ट, उसको आजकल क्या होता है, फायरवुड के लिए यूज़ करा जाता है। तो अगर पेड़ नहीं काटे तो अगर आप डंग का यूज़ करो, बेसिकली वो डंग कहाँ जाता है, सॉइल में जाता है, मेन्योर बन जाता है, सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होती है। अब जब वो गाय का जो वेस्ट मटीरियल है, जो डंग है, जब सॉइल को नहीं मिल रहा है तो सॉइल इनफर्टाइल होती रहती है, जो top most layer of soil है वो भी इनफर्टाइल हो रही है। तो अगर आपने पेड़ नहीं काटे तो आपने ओवर कंज्यूम कर लिया किसको, काउ डंग को, ठीक है। एग्जाम्पल इस आर्टिकल के अंदर जो डिट्रॉइटिंग कंडीशन ऑफ अर्थ बता रहे हैं, जैसे कि जेम्स पेथ ने बताया था, जो प्रेसिडेंट थे वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट के, कौन, जेम्स पेथ, वन मार्कर याद रखना।
India's
He told that every second we are losing an acre of forest, यानी कि एक एकड़ फॉरेस्ट हम ईच सेकेंड लूज कर रहे हैं, और वो समय दूर नहीं है जब हम लोग हाफ अ सेकेंड के अंदर वन एकड़ ऑफ फॉरेस्ट को लूज करें। और अगर आप अभी देखो तो वो समय तो आ ही चुका होगा, because ये आर्टिकल तो 1994 में लिखा गया था। अब अगर हम इंडियन की कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन की, तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल 48 ए है जिसमें लिखा हुआ है दैट जो हमारे स्टेट है, जो इंडिया है और जो हमारी गवर्नमेंट है, उसको ध्यान रखना पड़ेगा towards the protection and safeguard of environment. But ये कट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा गया है that we have to protect our earth, protect our environment, but ये सिर्फ पेपर्स पे ही रह गया है, कुछ भी इसमें इंप्लीमेंट नहीं होता है।
clear सब और
जैसे कि एक ब्रैकेट के अंदर बुक में दे रखा है example of untouchability and bonded labour. वैसे तो 40-50 साल पहले ही ये प्रैक्टिसेस अनटचेबिलिटी की और बॉन्डेड लेबर की इंडिया में से जो था उसको बिल्कुल ही बैन कर दिया गया था, बट स्टिल अभी भी इंडिया के काफ़ी पार्ट्स के अंदर इस सब चीज़ों को प्रैक्टिस करा जाता है। तो यानी कि ये सब चीज़ें तो on papers in the constitution नहीं रह गई, इनका इंप्लीमेंटेशन बिल्कुल भी नहीं हुआ। और अगर हम इंडिया की प्रेजेंट कंडीशन को देखें तो लार्जली इंडिया के आधे से ज़्यादा एरियाज ऐसे हैं फॉरेस्ट के, those are treeless, और काफ़ी सारी फिगर्स भी दे रखी है जिसमें बताया गया है दैट हमारा जो फॉरेस्ट कवर है that is deteriorating again and again, जो बहुत ज़्यादा डिट्रॉइट हो रहा है। एक यूएन की एक सैटेलाइट स्टडी भी हुई थी जिसमें सैटेलाइट के थ्रू फोटोज़ ली गई थी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ की, उसमें से 88 कंट्रीज़ थी, आप यहाँ देख सकते हो, जिनको इन्वेस्टिगेट करा गया कि these are on the demise वाली कंडीशन, यानी कि ये तो बिल्कुल डिट्रॉइट हो सकती है, ट्रीलेस होती जा रही हैं। दो चीज़ पढ़ चुके अर्थ के डिट्रॉइट होने की। पहली चीज़ हमने क्या पढ़ी, दैट जो फॉरेस्ट क्लियर हो रहा है। दूसरा हमने देखा कि सॉइल भी अपनी फर्टिलिटी लूज कर रही है because cow dung को भी ओवर यूटिलाइज करा जा रहा है। और थर्ड चीज़ क्या आती है हमारी पॉपुलेशन। पॉपुलेशन क्या है, पॉपुलेशन।
थर्ड रीजन भी
तो mankind reach the first billion mark in more than million years, यानी कि हमें लाखों साल लग गए 1 बिलियन पॉपुलेशन अपनी पहुंचाने के लिए। कितनी, 1 बिलियन पॉपुलेशन बचान, पहुंचाने के लिए हमें लाखों साल लग गए। That was the world's population in the year 1800।
1800 में जाके हमारी जो पॉपुलेशन थी वो 1 बिलियन बनी, but by the year 1900 a second billion was added. तो यहाँ आप यहाँ देख सकते हो कहाँ तो हमें मिलियन ईयर्स लगे 1 बिलियन तक पहुँचने के लिए, और कहाँ 1 बिलियन से 2 बिलियन आने के लिए सिर्फ 1800 से 1900 तक का समय लगा। और अगर आप अभी की बात देखो ट्वेंटी सेंचुरी तक 3.7 बिलियन टोटल पॉपुलेशन हो चुकी थी, और अगर आप प्रेजेंट वर्ल्ड की बात करो तो इट इज़ 5.7 बिलियंस, और एवरी 4 डेज में पॉपुलेशन इंक्रीजेस बाय 1 मिलियन। तो जो डेथ रेट्स हैं वो कम होते जा रहे हैं because of the income rise, education हो रही है लोगों में स्प्रेड, और हेल्थ फैसिलिटी इंप्रूव हो रही है, इस वजह से डेथ रेट्स तो कम हो रहे हैं बट बर्थ रेट जो है वो इंक्रीज होते जा रहे हैं।
तो हमारी पॉपुलेशन अब डेवलप
जो ये पॉपुलेशन है बेसिकली इतनी इंक्रीज हो रही है, फर्स्ट हो गया कि डेथ रेट्स कम हो गए, सेकेंडली जो पीपल की जो व्यूज़ है, जो फैमिली प्लानिंग की पॉलिसी है लोगों की, क्या सोचा जाता है, जैसे आपने कोटेशन सुनी होगी, rich gets richer and poor gets poorer. Poor people जो होते हैं बहुत सारे बच्चे होते हैं उनके घर में, दे थिंक that जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ज़्यादा इनकम वो लेकर आ पाएंगे घर के अंदर, बट वो ये नहीं समझते हैं जितने ज़्यादा लोग होते हैं उतना खर्चा भी करना पड़ता है। तो इसीलिए रिच पीपल हाउस होल्ड में क्या होता है, दो बच्चे हैं उनको ही अच्छे तरीके से पढ़ाया जाता है, उनकी एजुकेशन भी खड़ा कर, खर्चा करा जाता है and they get very successful, ठीक है। बट अगर हम पुअर पीपल की बात करें तो उसका बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता है। तो best contraceptive for the population क्या है, डेवलपमेंट। जब लोग डेवलप्ड होंगे, एजुकेटेड होंगे, तो जो है पॉपुलेशन भी हमारी कम होती जाएगी। ओके, now अब लास्ट थिंग क्या है, अब हमें इंडिया की पॉपुलेशन के बारे में बता रखा है। Indian population is estimated to be nine two zero million in 1994. It is more than the entire population of Africa and South America put together. और अभी, अभी अगर हम देखें तो गाइस हमें पता है इंडिया की पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा हो चुकी है। तो population is a very big factor जिसकी वजह से अर्थ जो है वो डिट्रॉइट हो रहा है, जो रिसोर्सेज है उसके लिए टसल बन चुकी है एंड अर्थ बन गया है हमारा एक एलिंग प्लैनेट। लास्टली आर्टिकल के अंदर नानी पालकीवाला क्या बताते हैं that for the first time in human history after this green revolution, for the first time in human history जो ह्यूमन बींग्स है उन्होंने अर्थ की चिंता करनी शुरू कर दी है। They have started caring for the survival of themselves also और अर्थ ऑल्सो, यानी कि अपनी तो ध्यान रखना ही है बट साथ में जो अपना अर्थ है उसका भी ध्यान रखना है। People have began to take an overall view, ठीक है, ओवरऑल व्यू देख रहे हैं। They are watching earth as a holistic thing, यानी कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये और हमें इसका भी ध्यान रखना है। द एनवायरनमेंट जो ओवरऑल द वर्ल्ड जो ह्यूमन रेस है उसके अंदर बिलीव स्टार्ट हो गई है दैट जो अर्थ है it is the holistic thing, it is a living organism and we have to take care of it.
बेसिकली एनवायरमेंटल
एक assured era of responsibility on हुआ है, यानी कि लोगों को भी अब रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा and there is a feeling of responsibility that this is our earth and we have to save it. Okay, क्या बताते हैं दैट अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी समझनी है तो एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करना पड़ेगा इंडस्ट्रीज को, इंडस्ट्रियल सेक्टर को समझना पड़ेगा that environment को बचाना है।
Nani Palkhivala and
फॉर एग्जाम्पल वो देते हैं ड्यू पॉन्ट नाम की एक इंडस्ट्री थी, उसके चेयरमैन थे, क्या नाम था उनका, मिस्टर एडगर एस वूलार्ड।
आप याद मत करना, इंपॉर्टेंट है, बस ध्यान रखो। मिस्टर एडगर जो थे उन्होंने जो अपनी कंपनी थी, जो उनकी इंडस्ट्री थी, खुद को उसका चीफ एनवायरमेंटल ऑफिसर कह दिया था, that I am the industry's chief environmental officer. और वो क्या कहते हैं, एक कोटेशन उन्होंने बोली, एक लाइन बोली, our continued existence as a leading manufacturer requires that we are excel in environmental performance. क्या बोला उन्होंने कि अगर मैं खुद को एक लीडिंग मैन्युफैक्चरर बोल रहा हूँ कि भाई मैं बहुत बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट हूँ, तो मुझे ये भी ध्यान में रखना है that I am excel in environmental performance also, that यानी कि मैं अपनी एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुँचा रहा हूँ, I am excelling in the environmental performance also. अगर मैं ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहा हूँ अपनी कंपनी से तो मैं एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुँचा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके की जो व्यू है, इस तरीके की सोच अगर इंडस्ट्रीज़ के पास आ जाए तो जो अर्थ है वो एक Ailing Planet नहीं बनेगा। फॉर एग्जांपल अगर इंडस्ट्रीज़ जो है पॉइजनस गैसेस फैला रही हैं तो they should plant more trees. अगर कोई इंडस्ट्री है फॉरेस्ट कवर को कट कर रही है तो वो किसी दूसरे साइड के ऊपर एफॉरेस्टेशन करे, सो that earth जो है वो एक Ailing Planet ना बने। एंड एट द एंड ये चैप्टर हमारा एंड हो जाता है, हमारा एंड हो जाता है बाय टू ब्यूटीफुल कोटेशंस।
ये चैप्टर
जो फर्स्ट कोटेशन है कोटेशन है वो है मार्गरेट थैचर की, एंड सेकेंड कोटेशन है लेस्टर ब्राउन की, जिनकी बुक के बारे में अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट।
फर्स्ट को प्राइम
तो मार्गरेट थैचर क्या समझाती हैं एट द एंड, एंड उनकी कोटेशन को जो है अपने आर्टिकल में डाला नानी पालकी वालों ने। What she said that no generation has a free hold on this earth.
no generation
ये जो अर्थ है ना, ये हमारा हमेशा हमेशा के लिए नहीं है। We are just the tenants, all we have is a life tenancy. Life tenancy मतलब यानी कि जितने समय तक हम जिंदा हैं उतने समय तक हम इस अर्थ के किराएदार हैं। अब अगर आप किसी जगह पे किराएदार हो तो आपको उसको कुछ रेंट पे करना पड़ेगा ना, और हमारा रेंट क्या होगा, फुल रिपेयरिंग लीज, यानी कि हमें अपने मरने से पहले इस अर्थ को रिपेयर करना पड़ेगा। यानी कि अगर हमने थाउजेंड ट्रीज गिराए हैं तो हमें इस अर्थ को थाउजेंड ट्रीज रिटर्न करने पड़ेंगे। अगर हमने अर्थ को एक्सप्लॉइट करा है तो अर्थ को क्योर भी हमें ही करना पड़ेगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन है जो आप इसका डीप मीनिंग समझो। No generation has a free hold on this earth, यानी कि कोई भी अगर अर्थ को इस तरीके से देखेगा कि मुझे इसे एक्सप्लॉइट नहीं करना है, मैं इसका किराएदार हूँ और जो कुछ भी मैंने इसे डिट्रॉइट करा है मैं उसकी भरपाई करके जाऊंगा, तो जो अर्थ है वो Ailing Planet जो है वो नहीं बनेगा। अब सेकंड कोटेशन है मिस्टर लेस्टर ब्राउन की। Let me remove this. Lester Brown की जो कोटेशन है हमें पता है it is related to a sustainable development only. आप देख सकते हो इन्होंने ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट जो इनकी बुक थी उसी में लिखा था। क्या है इनकी quotation, that we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children.
यानी कि ये जो हमारी अर्थ है ये हमें विरासत में अपने दादाओं से नहीं मिली है, ये हमने बोरो यानी कि उधार ले रखी है अपने फोर चिल्ड्रन से, अपने चिल्ड्रन से, अपने बच्चों से। हमें ये चीज़ समझनी है। जब आपको कोई चीज़ को आप एक एग्जाम्पल से समझो, we have not inherited the earth from our forefathers, we have borrowed it from our children.
चीज़ विरासत।
For example, आपको, आप बॉयज़ गर्ल्स दोनों को प्रॉपर्टी मिल, मिली, समझ लो अपने फोर फादर से, ग्रैंड पेरेंट्स से या अपने मम्मी पापा से आपको प्रॉपर्टी मिली है, आप उसको हमेशा फॉर ग्रांटेड हो गए, अरे ये तो मेरा ही है, मैं इस घर में पैदा हुआ हूँ, ये तो प्रॉपर्टी मेरी ही है। बट अगर आपने अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, अपनी पढ़ाई के लिए बैंक से बोरो करा है, लोन लिया होगा ना, तो आपको एक मन के अंदर रहता है कि भाई मुझे ये लोन चुकाना है, and there is a seriousness and there is a responsibility. जब हमारी एजुकेशन के ऊपर पेरेंट्स खर्चा कर रहे होते हैं तो a loose attitude is there, but उसी समय पे अगर आपने वो बैंक से बोरो करा होता है तो एक डर होता है मन के अंदर कि इसको रीपे करना है, हम सीरियस होकर पढ़ाई करेंगे, और एक सीरियसनेस होती है। तो अगर हम ये अपनी अर्थ के साथ समझ लें कि ये जो अर्थ है हमारे, हमें दादाओं ने नहीं दी है कि हम इसे फॉर ग्रांटेड लेके यूज़ करते रहे, अगर हम ये समझे कि हमने इसे बोरो करा है अपने चिल्ड्रन से, तो हम इसको ध्यान से रखेंगे। एंड विद दिस आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। तो ये लास्ट टू कोटेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड इस चैप्टर के ऊपर अब जितने भी क्वेश्चन आंसर्स बनते हैं वो क्वेश्चन आंसर्स का लिंक, पीडीएफ लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। A summary is there, important question is there, one marker question is there, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हो। मैंने अपने इंस्टाग्राम आईडी पे डाल रखा है, तो ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट चैप्टर के अंदर। तो अगर आपको इंग्लिश का full syllabus पढ़ना है, political, eco geography and history and जो and you can say the social science, humanities के सारे subjects and English, so you can check out my channel, description box में लिंक गिवन है। Even I will be covering the optional subjects also like physical education, music, painting, तो you can go and check out my channel. Now I am going, description box is filled with the videos, so best of luck for your exams and I'll meet you in the next video.